नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times, मैं आपके साथ अदिति शर्मा। आइए नजर डालते हैं सात बजे की सात बड़ी खबरों पर। फ्लैट में लगी एसी में हुआ ब्लास्ट, आग की लपटों से फैली दहशत। गाजियाबाद में एसी में ब्लास्ट होने से फ्लैट में आग लग गई। आग लगने से इलाके में दहशत फैल गई। सूचना फायर ब्रिगेड को दी गई। मौके पर पहुंची फायर टेंडर यूनिट ने आग पर काबू पाया। नोएडा के बाद गाजियाबाद के वसुंधरा सेक्टर वन में एयर कंडीशनर फटने से लोग दहशत में हैं। राहत की बात यह रही कि इस अग्निकांड में कोई जनहानि नहीं हुई। यूपी बिहार समेत पांच राज्यों में जारी गर्मी का कहर, चार दिन और सताएगी लू। उत्तर प्रदेश, बिहार और इनसे जुड़े अन्य राज्य में अभी भी लोग भीषण लू का कहर झेल रहे हैं। हालांकि यूपी के कुछ इलाकों में आज सुबह 6 जून को हल्की बारिश हुई। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून अपनी सामान्य रफ्तार से चल रहा है और उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में ये 20 से 25 जून को पहुंचता है और 15 जुलाई के आसपास पूरे देश को कवर कर लेगा। मौसम विभाग ने इस साल अच्छी बारिश के आसार जताए हैं। यूपी के सीएम, दोनों डिप्टी सीएम और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दिल्ली बुलाए गए। हार की होगी समीक्षा। बीजेपी को सूबे में मिली हार से केंद्रीय नेतृत्व नाराज है और सूबे के मुख्यमंत्री योगी Adityanath, deputy CM Keshav Prasad Maurya, deputy CM Brajesh Pathak और यूपी बीजेपी के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी को दिल्ली तलब किया है। इस बैठक में उत्तर प्रदेश में बीजेपी के कमजोर प्रदर्शन पर चर्चा होगी। दरअसल भाजपा को उम्मीद से कम सीटें मिलने पर मंथन का दौर चल रहा है। लोकसभा चुनाव खत्म होने के 48 घंटे के भीतर ही योगी सरकार ने गुरुवार को पहले जनता दर्शन में लोगों की समस्याएं सुनी और उसके बाद सभी विभागों के प्रमुख सचिवों के साथ बैठकर योजनाओं, विकास कार्यक्रमों की समीक्षा की। पहली बैठक में ही मुख्यमंत्री ने भर्ती प्रक्रिया तेज करने का निर्देश दिया। गांव और शहरों में योगी ने लगातार बिजली देने का भी आदेश दिया है। फैजाबाद में बीजेपी की हार पर बोले अखिलेश यादव। फैजाबाद से समाजवादी पार्टी की जीत और बीजेपी की हार पर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव का बयान आया है। उन्होंने कहा कि सच्चाई यह है कि बीजेपी उत्तर प्रदेश में और भी सीटें हारती। मैं अयोध्या के लोगों को धन्यवाद देता हूं। समय समय पर अयोध्या का दर्द देखा है। उन्हें उनकी जमीन का उचित मुआवजा नहीं दिया गया, उनके साथ अन्याय किया गया, उनकी जमीन बाजार मूल्य के बराबर नहीं ली गई, उन पर झूठे मुकदमे लगाकर उनकी जमीनें जबरन छीन ली गई। उन्होंने कहा कि बीजेपी वालों ने एक पुण्य का काम के लिए गरीबों के आशियानों को नष्ट कर दिया, इसलिए अयोध्या और आसपास के इलाकों के लोगों ने सरकार के खिलाफ मतदान किया। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद बीजेपी को यहां प्रचंड जीत की उम्मीद थी। बीजेपी को लगता था कि अयोध्या की वजह से उसे पूरे क्षेत्र में फायदा होगा। इमरान मसूद की जीत के बाद समर्थकों ने मचाया हुड़दंग। उत्तर प्रदेश की सहारनपुर लोकसभा सीट से कांग्रेस नेता इमरान मसूद को चुनाव में बड़ी जीत मिली है। उनका मुकाबला भाजपा के राघव लखनपाल से था। वहीं इमरान मसूद की जीत के बाद समर्थकों ने अंबाला रोड पर जमकर हुड़दंग किया। बाइकों पर सवार हुड़दंगियों का काफिला कुतुब शेर थाने के सामने हुटिंग करते हुए और महिलाओं को अश्लील इशारे करते हुए निकला। इस दौरान पुलिस विवश नजर आती रही। सहारनपुर शहर के ही रहने वाले एक व्यक्ति ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करके कार्रवाई की मांग की है। इसके बाद ये वीडियो वायरल हो गया। इसका video social media platform X पर वायरल हो रहा है।
आचार संहिता हटने के बाद सरकारी कार्यालयों में भी कामकाज गति पकड़ेगा, वह लंबित कार्य शुरू हो सकेंगे। लोकसभा चुनाव के परिणाम आने के साथ ही देश में बयासी दिन बाद आदर्श आचार संहिता हट गई है। इसके बाद से ही प्रशासनिक गतिविधियां फिर से शुरू हो गई है। आदर्श आचार संहिता हटने के बाद से प्रदेश में कलेक्ट्रेटों में आम जनता की शिकायतें सुनने के लिए जन सुनवाई शुरू हो गई। विवाह समारोह समेत अन्य कार्यक्रमों के लिए बैंड बाजा के लिए अब एसडीएम से अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं होगी। इसके अलावा शासकीय कर्मचारियों के अवकाश, नगर निगम, लोक निर्माण, विधायकों और मंत्रियों की निधि से नए कार्य शुरू किए जा सकेंगे। आज के बुलेटिन में इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।